हलो गुद मॉर्निंग स्वागत आपका मेरी चैनल हे सलूशन पर मेरा नाम है स्वार बर्मा और मैं अभी अमेरिका में हूँ यहां पर पढ़ाता हूं अर जगा पे और ओनलाइन क्लासेज भी ले रहा हूं अभी हमारी क्लासेज चल रही हैं हे स्टाइलिंग के उपर आज है 26th of day आज मैं सिखाने वाला हूँ आप लोगों को टॉंग सेटिंग आउट वर्ड जो हम आउट कर्स बोलते हैं आउट वर्ड बोलते हैं कुछ भी बोल सकते हैं टॉंग के साथ एक प्रोपर हे कट के अंदर उसको कैसे सेट किया जाता है ताकि वो हे कट के अंदर जो में अधि की जगा पे आज मैं रियल क्लाइंट पे आपको करके दिखाने वाला हूं गांक सेटिंग कैसे करते हैं आउट वर्ड तो मैंने इसमें परफाइल हे कट किया हूँआ है प्रफाइल हे कट बोलते है आप इन 90 डिगरी नॉट प्रपाइल तो उसमें इस तरीके से म किने बालों को उठा लेना है and सिरफ ends को फोल्ड करके छोड देना है आपको जादा उसमें कुछ नहीं करना है सिर्फ ends को फोल्ड करना है outwards result आएगा इसका हम कर रहे हैं vertically जो की हमें outwards का result देंगे ये आपके depend करता है हमेशा जब भी आप है कत करते हो, लेरींग या कर सकते हो, ग्रेदुघयशन कर सकते हो, उसमें यह टॉओँ किए इसली, तो अभी मैं ज्यादा टाइम ना लेकर यह छोटी वीडियो बनाऊंगा, मैंने 3 सेक्शन बहुते हैं, अब ये पार्ट को मैं पूरा पकड लूँगा, मैंने पूरे हेकट को 90 डिग्री पे कट किया हुगा, इसलिए मैं टॉम को भी 90 डिग्री पे बालों पे लेके जाऊँगा, और एंड्स जैसे ही एक स्टेट लाइन आती है, और फोल्ड कर दूँगा, जस्ट वन्स, एक फोल् आने वाला है, इसका रिजल्ट देखके, कि हम कर एक्शल ओपोजिट तरीके से रहे हैं, बट इसका रिजल्ट एकदम डिफरेंट आएगा, तो मैं 90 डिग्री पे खीच रहा हूँ, I think आप लोगों को समझत हो आ गया होगा, मैं बताने की जो कोशिश कर रहा हूं सबको, हम तीन सेक्शन राइट साइड में, तीन सेक्शन लेफ साइड में, और उसको 90 डिग्री पे पुल करके, मैं अच्छे से पकड़ूँगा, और देन एंड्स को सिरफ फोल्ड कर लूँगा, इस तरीके से एक फोल्ड किया, देन उसके बाद बालों को छोड़ दूँगा, अग मुझे चार मिनट भी नहीं लगेंगे, ये करने में, आप देखते जाहिएगा, अभी तक तीन मिनट नहीं हुएं, तो इस साइड भी उसी तरीके से, पूरे पार्ट को एक ही बार में ले लूँगा, और बाल अगर आपके डिपेंड करता है, ठिकनेस, डेंसिटी कितनी ज चैनल को सब्सक्राइब कर दो, जिन लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, इस वीडियो को लाइक करके शेयर कर दो, सब लोगों के साथ, अभी मैं बोक्स हेरिया को दो पार्ट में डिवाइड कर रहा हूं, फ्रंट एंड बैक, इन बालों को मैं आगे लेके जाओंगा, ध्यान से दिखेगा, मैं टूवर्ड द नोज, जैसे हमने हे कट किया था, उसी तरीके से, हम टूवर्ड द नोज इसको आउट वर्ड करेंगे, इस तरीके से, जो टाइम लगता है, दस सेकिंड जैसा वो छोड देंगे, और ज्यादा फोल्ड नहीं करूंगा, फ्रंट के पार्ट को ये ध्यान रखेगा, हम फ्रंट के हेर को ज़्यादा फोल्ड नहीं करेंगे, मैं सारे बाल आगे लेके जा रहा हूं, विकास मुझे थोड़ा क्राउन पर बाउंस चाहिए, इसलिए, तो एंट को हलका सा आउट किया, जैसे बाल गरम होए, छोड दि नहीं है, तो कोई ऐसा इस्यू नहीं है, मैंने सारे बालो को खोल दिया, जसी दे रिजल्ट, पसंद आया, लाइक कर दो सब लोग, सब्सक्राइब कर दो, और बैल का आइकन दबाना मत भूलियेगा, येस, ये है हमारा फाइनल रिजल्ट इन पिक्चर, एंदेन उसके बा आज का वीडियो, ओके, हलो, आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, तो लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करिए, और सबसे पहली बात, कि हमारे कुछ कोर्सें हैं, जो कि यहां पे दिखाई देंगे, ये फ्री आफ कोर्सें हैं, इसके बारे में हम लोग बात करते रहते हैं, और ये अपकमिंग कोर्सें है, इसकी डेट आप देख सकते हो, इसकी उपर ही, और आप हमारे इंस्टागराम को जरूर फोलो करें, क्योंकि इस पर हम नए कोर्स के बारे में बताते हैं, ये टिप्स के बारे में बताते है नए कोर्स कब स्टार्ट होंगे, कौन सी डेट होगी, कौन सा टाइमिंग होगा और बहुत सारे नए जो अपकमिंग प्रोजेक्ट्स है, अपकमिंग वीडियोज है उसकी वीडियोज, उसकी आप बोल सकते हो, ट्रेलर जो है, उस इंस्टाग्राम पे, यहाँ पे हम लोग अप्लोड करते हैं तो आप इंस्टाग्राम को जरूर फोलो करें और लास्ट में, यहाँ पे एक जोईन का बटन है, अगर आप जोईन करना चाहते हो, हमें, हमारे चैनल को तो इसमें मैंने तीन अलग-अलग पार्टेशन बनाए है, अकोर्डिंगली आपको पे करना है और आप अकोर्डिंगली वीडियो भी ले सकते हो, नोट्स भी ले सकते हो, तो आप जोईन पे क्लिक करके, वहाँ पे एक तीन मिनट का वीडियो है, वो देखिए और आपको पूरा डिटेल में समझ में आ जाएगा, कि जोईन का मीनिंग क्या है, ओके, तो आज के लिए इ आपको एंगज है, जोई एंगात वरा आपको एंगली वीडियो में समझी ले ले सकते हो, उल्म केकला वीडियो प्मक्यव कोईज का वशा ये सकते हो, ये झाव वीडियो भॉज झापके वीडियो अना चापको एंगात्ना इंग एंगऑ और आपको एंगीज व्स् atéिंग झाल झाल